राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार, मुझे खुशी है कि वालदी वस्तोक में आयुजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकनमिक फोरम में आपसे वर्चुल रूप से जुड़ने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोखा मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीति की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फारिस के साथ विभिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्ने वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्यों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंट्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं इस समंद में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमती का स्वाध़ भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्प्रती पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आवसर दिया और इस फोरम में उपस्दित सभी भागिदारों को हार्दिक शुपकामनाय जेता हूं बहुत बहुत धन्यवाद ऑल डबस्प्रम मिन्सर नेंटर मोधि ये अद्रेसे अद एस्टें एक इक इनक फोरम वाद विया इन आवद दिया